हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं सीटेट पेपर वन का सिलेबस। आखिरकार हम ये सिलेबस लेकर क्यों आए हैं? बहुत दिनों से काफ़ी लोग मैसेज कर रहे थे कि सर जिस तरीके से आपने यूजीसी नेट के पेपर को डिस्क्राइब किया है उसी तरीके से हमारे लिए सीटेट पेपर वन और पेपर टू का सिलेबस भी डिस्कस कर लीजिए, जिससे कि हमें तैयारी करने में थोड़ी मदद मिल सके। तो आज का ये वीडियो उसी पर बेस्ड है पूरी तरीके से। अगर आप भी सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पूरे सिलेबस को कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें हमें इस सिलेबस के अंतर्गत पढ़नी है और कौन सी चीज़ों पर हमें ज़्यादा फोकस करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। एसोसिएट लर्निंग फैमिली की तरफ से आप सबके लिए वेलकम नोट है, आप सब इसे ज़रूर पढ़ें और अपना अपना फीडबैक हम तक ज़रूर पहुंचाएं। तो चलिए अब वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर हम बात करें सिलेबस और पैटर्न की, तो सिलेबस हमें ये चीज़ें बता देता है कि हमको हमारा जो दायरा है वो कितना है, और पैटर्न हमको ये चीज़ बता देता है कि हमको किसी सब्जेक्ट को कितना डीप तक जा करके पढ़ना है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। पहला पैटर्न समझना कि उस एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा है और दूसरा कि उस एग्ज़ाम का सिलेबस क्या है। तो सबसे पहले हम पैटर्न को डिस्कस करते हैं कि आखिर पैटर्न है क्या। तो सीटेट में दो पेपर कराए जाते हैं, पहला होता है पेपर वन और दूसरा होता है पेपर टू, ठीक है। तो एक होता है पेपर वन और एक होता है पेपर टू। पेपर वन जो होता है वो प्राइमरी लेवल के लिए कराया जाता है और जो पेपर टू होता है वो जूनियर लेवल के लिए कराया जाता है। प्राइमरी लेवल की अगर बात करें तो ये वन टू फाइव होता है और जूनियर लेवल की अगर बात करें तो ये सिक्स टू एट होता है, ठीक है। इसके बाद अब इनमें देखते हैं कि कितने क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर हम प्राइमरी लेवल की बात करें तो इसमें भी डेढ़ सौ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और मार्क्स कितने मार्क्स का होता है? डेढ़ सौ मार्क्स का ही होता है, यानी हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, ठीक है। यही सेम कंडीशन चलती है जूनियर में। जूनियर में भी डेढ़ सौ क्वेश्चंस आते हैं और डेढ़ सौ मार्क्स के ये होते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं कट ऑफ की। ये एक एलिजिबिलिटी एग्जाम है और किसी भी टीचिंग एग्जाम में बैठने के लिए इसका पास होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसीलिए इसमें एक कट ऑफ का प्रावधान भी रखा गया है, ठीक है। तो हम बात करते हैं कितनी कट ऑफ होती है। तो जनरल के लिए कट ऑफ कितनी होती है? 90 मार्क्स की कट ऑफ रखी जाती है जनरल के लिए, ठीक है। तो जनरल के लिए कितनी होती है? 90 मार्क्स की रखी जाती है, यानी 60% होता है। 150 का 60% अगर आप निकालेंगे तो कितना निकलेगा? 90। तो 90 मार्क्स कट ऑफ होती है किसकी? जनरल कैटेगरी की। जबकि एस सी, एस टी और ओबीसी की कट ऑफ कितनी होती है? 82.5 मार्क्स या 55% इसकी कट ऑफ होती है। यही प्राइमरी में होता है और सेम यही चीज़ चलती है जूनियर में, ठीक है। तो पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
वो जो डेढ़ सौ मार्क्स हैं वो किस तरीके से डिवाइड होते हैं, अब हम उसको देख लेते हैं। सबसे पहले जो पहला सेक्शन आता है हमारा, वो आता है चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी का, जिसे हम सीडीपी कहते हैं। और इसका क्वेश्चन, इसमें कितने क्वेश्चंस आते हैं, तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के आते हैं। इसके बाद आती है लैंग्वेज वन, जो भी आप लैंग्वेज जिसमें आप कंफर्टेबल हैं, वो हिंदी हो सकती है, वो इंग्लिश हो सकती है, ठीक है, इसके अलावा संस्कृत हो सकती है, ठीक है, उर्दू हो सकती है, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं वो आप ले सकते हैं। और इसमें भी तीस क्वेश्चन आते हैं, तीस मार्क्स के ये भी होते हैं। लैंग्वेज टू में जो एक भाषा आपकी प्राइमरी लैंग्वेज होती है और दूसरी सेकेंडरी लैंग्वेज होती है, तो आप दूसरी भाषा को इसमें ले सकते हैं। कोई भी इसमें भी आपके पास चॉइस होती है, कई सारी लैंग्वेजेस होती हैं। जिस लैंग्वेज को आपने लैंग्वेज वन में लिया है उस लैंग्वेज को आप लैंग्वेज टू में नहीं ले सकते, बस बाकी कोई भी दो लैंग्वेजेस ले सकते हैं, ठीक है। तो लैंग्वेज टू में हम क्या करते हैं, लैंग्वेज टू में कोई भी एक दूसरी अन्य लैंग्वेज लेते हैं और इसमें भी तीस क्वेश्चन आते हैं जो तीस मार्क्स के होते हैं, ठीक है। इसके बाद मैथ्स आती है, मैथमेटिक्स में तीस क्वेश्चन आते हैं, वो भी तीस मार्क्स के होते हैं। और लास्ट पोर्शन आता है ईवीएस का, और इसमें भी कितने क्वेश्चंस होते हैं, थर्टी क्वेश्चंस थर्टी मार्क्स के होते हैं। अगर हम इन सबको ऐड कर दें तो कितना बन जाता है, वन फिफ्टी, ठीक है। पाँच पोर्शन तो five into thirty is equal to one fifty, ठीक है। तो टोटल क्वेश्चंस हो जाते हैं हमारे पास 150, और ये कितने मार्क्स के होते हैं, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, यानी कि 150 क्वेश्चंस और 150 मार्क्स का ये हो जाता है, ठीक है। तो प्राइमरी लेवल का पैटर्न ये इस तरीके से चलता है। और यहाँ से शुरू हो जाता है आपका सिलेबस। सबसे पहले देखते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी में चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करते हैं। चाइल्ड डेवलपमेंट में क्या-क्या आता है, तो सबसे पहले आता है इसमें कॉन्सेप्ट्स ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है। डेवलपमेंट के कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है, और इसका रिलेशनशिप क्या है लर्निंग से। सबसे पहले हमें ये देखना है कि डेवलपमेंट क्या होता है, ठीक है। फिर उसके बाद हमें देखना है कि इस डेवलपमेंट का लर्निंग के साथ रिलेशन क्या है। इस तरीके से ये चीज़ें आगे बढ़ती हैं। अगला आ जाता है प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है। सिद्धांत क्या हैं, विकास के सिद्धांत क्या हैं, बच्चों में किस तरीके से विकास आगे बढ़ता है, ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। इसके बाद अगला टॉपिक आ जाता है influence of heredity and environment. हम देखते हैं कि किसी भी बच्चे पर दो चीज़ों का सबसे ज़्यादा असर पड़ता है। पहली चीज़ होती है हमारी हेरिडिटी और दूसरी चीज़ होती है हमारी इन्वायरमेंट, ठीक है। हेरिडिटी का मतलब होता है अनुवांशिकता, ठीक है। जो हम वंश परंपरा से लेकर के चीज़ें आते हैं उसका भी हमारे डेवलपमेंट में असर पड़ता है, और बाकी चीज़ें क्या होती हैं जो हम अपने एनवायरनमेंट से चीज़ों को सीखते हैं उसका भी हम पर ही मतलब हमारे विकास पर असर पड़ता है, ठीक है। तो बच्चे के, किसी भी बच्चे के विकास में हेरिडिटी और एनवायरनमेंट एक अहम रोल प्ले करते हैं, इसीलिए हम इसके इन्फ्लुएंस को देखते हैं। अगला आ जाता है सोशलाइजेशन प्रोसेस, ठीक है। समाजीकरण क्या होता है, ठीक है। समाजीकरण बहुत एक ज़रूरी प्रक्रिया है। समाज के साथ तालमेल बैठाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हम सभी एक समाज का हिस्सा हैं और अगर हम समाज के साथ तालमेल नहीं बैठाएंगे तो हम इस पूरे समाज से बिल्कुल बाहर नज़र आएंगे। इसलिए सोशलाइजेशन भी बहुत ज़रूरी होता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। सोशल वर्ल्ड एंड चिल्ड्रन, समाज और बच्चे, इन दोनों का क्या रिलेशन है हमें उसको भी समझना है। टीचर्स, पेरेंट्स और पीयर्स, ये सब किसका हिस्सा है? ये सभी हिस्सा है समाज का, और बच्चा इन्हीं समा, इसी समाज में रहता है। इसी समाज में रहने के कारण उसे सामाजिक प्रक्रिया से होकर के गुजरना पड़ता है, इसीलिए समाजीकरण क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद आपको पियाजे पढ़ने हैं, कोलबर्ग पढ़ना है, वाइगोत्स्की पढ़नी है, इन सभी की थ्योरीज को पढ़ना है। साथ ही साथ इस प्रक्रिया के क्रिटिकल पर्सपेक्टिव को समझना है कि बच्चों के लिए इन्होंने क्या बोला। इसके बाद कॉन्सेप्ट्स ऑफ चाइल्ड सेंटर्ड, ठीक है, चाइल्ड सेंटर्ड आज का जो समय है वो कैसा है, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का समय है। तो हमें क्या देखना है, concepts of child centred education देखना है, प्रोग्रेसिव एजुकेशन क्या होती है ये समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद आते हैं critical perspective of the construct of intelligence, ठीक है, बुद्धि का निर्माण किस तरीके से हुआ, बुद्धि होती क्या है, आईक्यू क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर समझनी है। इसके बाद आता है multi dimensional intelligence. Multi dimensional intelligence क्या होती है, ठीक है, बहुआयामी बुद्धि क्या होती है वो भी हमें यहाँ पर समझना है। इसके बाद आ जाता है लैंग्वेज एंड थॉट्स, ठीक है, भाषा और विचार क्या है, ठीक है, भाषा और विचार का आपस में संबंध क्या है, क्या ये एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं या नहीं रिलेटेड होते हैं, तो क्या संबंध है वो भी हमें यहाँ पर समझना होता है। अगला टॉपिक आ जाता है gender as a social construct, ठीक है, ये हमें पढ़ना है। जेंडर रोल्स क्या होते हैं, जेंडर बायसनेस क्या होती है और एजुकेशनल प्रैक्टिसेस क्या होती हैं। यहाँ पर हम एक चीज़ और देखते हैं, वो होती है जेंडर पायरिटी, ठीक है, तो जेंडर पायरिटी क्या होती है हमें वो भी चीज़ों को समझना होता है, ठीक है। इसके बाद इसके बाद इसमें आ जाता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस अमंग लर्नर्स। आप प्राइमरी से लेकर के हायर एजुकेशन किसी का भी एग्जाम देते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंसेस टॉपिक हर एग्जाम में होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हर लर्नर और हर व्यक्ति एक दूसरे से अलग है, ठीक है, चाहे वो जुड़वा ही क्यों ना हो, उसमें भी कुछ ना कुछ डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। तो यही डिफरेंसेस एक व्यक्ति को दूसरे से अलग करते हैं, ठीक है। और जब व्यक्ति एक दूसरे से अलग है तो उसके सोचने की, समझने की क्षमताएँ भी अलग-अलग होती हैं, और जब उसकी सोचने की, समझने की क्षमताएँ अलग-अलग हैं तो उसको पढ़ाने के तरीके भी अलग-अलग होंगे। और यही सारी चीज़ें हमें पढ़नी है किसमें, individual differences among learners. Learners के बीच में इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या-क्या होते हैं, किस तरीके के होते हैं, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर समझनी है। Understanding differences based on diversity of language, ठीक है, लैंग्वेज में जो डाइवर्सिटी है, क्योंकि जो हमारी कंट्री है वो कैसी है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी की कंट्री है, ठीक है। हम बाहर से यूनाइट नज़र आते हैं लेकिन अंदर से हम बहुत ही डाइवर्सिफाइड हैं। डाइवर्सिफाइड हमारी कमज़ोरी नहीं है, ये हमारी ताकत है, ठीक है। यहाँ पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब साथ में रहते हैं, अलग-अलग भाषा बोलने वाले व्यक्ति साथ में रहते हैं, अलग-अलग कास्ट के, अलग-अलग जेंडर के, ठीक है, अलग-अलग कम्युनिटी के, धर्मों के लोग भी साथ में रहते हैं। तो इन सब का क्या प्रभाव है, उन सारी चीज़ों को भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है the distinction between assessment for learning and assessment of learning, ठीक है। तो असेसमेंट फॉर लर्निंग क्या होता है और असेसमेंट ऑफ लर्निंग क्या होता है, हमें इन दोनों के बारे में समझना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा हिंट दे देता हूँ, इसमें हमको फॉर्मेटिव असेसमेंट और समेटिव असेसमेंट के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है और समेटिव असेसमेंट क्या होता है, हमें उस चीज़ के बारे में पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है स्कूल बेस्ड असेसमेंट क्या होते हैं, कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन क्या होता है, जिसे आपने सी सी ई पैटर्न के नाम से सुन रखा होगा। अगर आप C B S E board से हैं तो आपने सी सी ई पैटर्न के नाम को ज़रूर सुना होगा, ठीक है। तो इसके बारे में भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है formulating appropriate questions for assessing readiness level of learner, ठीक है। हमें ये भी पता होना चाहिए किस तरीके के क्वेश्चंस को फॉर्म करना है जिससे हम किसी बच्चे की तैयारी को देख सकें कि बच्चा किसी क्वेश्चन के जवाब को देने के लिए कितना तैयार है। उसके लिए हमें कई तरीके की चीज़ों को समझना पड़ता है, सीखना पड़ता है, ठीक है। For enhancing learning and critical thinking, बच्चों में किस तरीके से लर्निंग को बढ़ाया जा सकता है उसके बारे में, क्रिटिकल थिंकिंग को किस तरीके से डेवलप किया जा सकता है, तो उसके लिए किस तरीके के क्वेश्चंस हमें बच्चों से पूछने चाहिए, उन सब के बारे में भी हमें यहाँ पर पढ़ना होता है, ठीक है। इसके साथ साथ फॉर असेसिंग लर्नर्स अचीवमेंट, ठीक है, तो बच्चे की जो अचीवमेंट है उनको भी हमें क्या क्या करना है, असेस करना है, यानी कि उसको क्या करना है, उसका आकलन करना है, उसका मापन करना है। तो उसके लिए भी हमें क्या करना होता है, इस तरीके के क्वेश्चंस बनाने होते हैं जिससे हम उसको पूरी तरीके से समझ सकें, ठीक है, कि वो किसी क्वेश्चन के जवाब को देने के लिए तैयार है या नहीं है, उसका लेवल ऑफ रेडीनेस कितना है, उसकी लर्निंग को इन्हेंस करने के लिए क्वेश्चंस पूछने होते हैं, वो थिंकिंग कर सके, क्रिटिकली चीज़ों के विषय में सोच सके, उसके बारे में भी उस चीज़ को इंक्रीज करने के लिए भी हमें क्वेश्चंस बना करके उससे पूछने पड़ते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पर पढ़नी है। तो सेक्शन बी में हमें क्या-क्या पढ़ना है, concept of inclusive education and understanding children with special needs. सबसे पहले हमें इंक्लूसिव एजुकेशन को समझना है और उसके बाद हमें ये समझना है कि जो, जो अलग मतलब कुछ स्पेशल बच्चे होते हैं, ठीक है, ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनकी ज़रूरतें अलग होती हैं, जो अलग तरीके से चीज़ों को देखते हैं, उनका जीवन को देखने का नज़रिया अलग होता है, ठीक है। तो कुछ स्पेशल बच्चे होते हैं, उनकी अलग ज़रूरतें होती हैं, हमें उनके बारे में भी यहाँ पर पढ़ना है। जैसे addressing learners from diverse background including disadvantage and deprived class, ठीक है। तो ऐसे बच्चे जो कहाँ से आते हैं, डाइवर्स बैकग्राउंड, जिनका जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी क्या है, डाइवर्सिफाइड है, उससे जो बच्चे निकल करके आते हैं, जिसमें डिसएडवांटेज क्लास आता है, डिप्राइव्ड क्लास आ जाता है। डिसएडवांटेज का मतलब होता है ऐसा वंचित वर्ग, ऐसा वंचित वर्ग जो बिल्कुल ही अलग था, अब उसे मेन स्ट्रीम में लाया जा रहा है। तो उनका जब वो एजुकेशन में शामिल होते हैं तो वो क्या होते हैं, एक तरीके से स्पेशल नीड के बच्चे होते हैं, उनको एक अलग तरीके की ज़रूरत है। तो उनके बारे में भी हमें यहाँ पर पढ़ना है, क्या उनकी ज़रूरतें हैं, किस तरीके से उनको पढ़ाया जाए, क्या-क्या चीज़ें उन्हें पढ़ाई जानी चाहिए, और साथ ही साथ उन्हें मुख्य धारा में लाने के लिए हमें किस तरीके की एजुकेशन उन्हें देनी चाहिए, तो उसके बारे में भी हमें यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है।
इसके बाद आ जाता है addressing the needs of children with learning difficulties. ऐसे बच्चे भी होते हैं जो क्या करते हैं, जिनको किसी चीज़ को सीखने में समस्या होती है। जैसे कुछ बच्चे होते हैं जिनको आप कोई चीज़ बताते हैं तो वो एक बार में नहीं समझ पाते हैं। हो सकता है उनका मेंटल लेवल इतना अच्छा नहीं है या फिर उनका बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, ठीक है, उनके घर के वो फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स हैं। तो इस तरीके के जो बच्चे होते हैं उनको एक स्पेशल नीड की ज़रूरत होती है। तो इस तरीके के बच्चों के बारे में हमें पढ़ना है। साथ ही साथ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो इम्पेयरमेंट के साथ होते हैं। इम्पेयरमेंट का मतलब होता है उनमें किसी न किसी अंग का, अंग की दिक्कत होती है। जैसे हो सकता है किसी बच्चे की आँख में प्रॉब्लम हो, उसको आँख से दिखाई ना पड़ता हो। हो सकता है किसी बच्चे के पैर में दिक्कत हो, उसका पैर टूटा हुआ हो। हो सकता है किसी बच्चे के हाथ में दिक्कत हो तो उसे लिखने में दिक्कत होती हो। तो इस तरीके के जो बच्चे होते हैं वो भी स्पेशल नीड के बच्चे होते हैं, उन्हें भी हमें एक अलग तरीके से ट्रीट करना पड़ता है, ठीक है। इसके बाद एड्रेसिंग द टैलेंटेड, कुछ बच्चे होते हैं जो टैलेंटेड होते हैं, क्रिएटिव बच्चे होते हैं, स्पेशली एबल्ड लर्नर्स, ठीक है। तो कुछ टैलेंटेड बच्चे होते हैं, क्रिएटिव बच्चे होते हैं और कुछ स्पेशल क्वालिटी के, कुछ स्पेशल क्वालिटीज़ के साथ बच्चे आते हैं, ठीक है। तो सबको जब हम एक छत के नीचे एक तरीके से पढ़ाना शुरू करते हैं तो इसी को कहते हैं इंक्लूसिव एजुकेशन, ठीक है। अब आ जाता है सीडीपी का सेक्शन सी, जिसमें हम लर्निंग एंड पेडागॉजी की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहला टॉपिक है इसमें हाउ चिल्ड्रन थिंक, बच्चे कैसे सोचते हैं, बच्चे कैसे सीखते हैं। हमें इन सब के बारे में भी यहीं पर सीखना होता है, क्योंकि अगर आप प्राइमरी लेवल का सीटेट दे रहे हैं तो इसका मतलब है आप बच्चों को पढ़ाने के लिए तैयार हैं। अगर आप बच्चों को पढ़ाने के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको ये तो पता होना चाहिए कि बच्चे किस तरीके से सोचते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आ जाता है एज डिफरेंस। आप एक टीचर हैं, ठीक है, और जो बच्चा है वो काफ़ी छोटा है, वो आप तक आएगा या वो आपके लेवल तक आएगा ये संभव नहीं है, लेकिन आप उसके लेवल तक जा सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हम ये समझें कि बच्चे क्या सोचते हैं और बच्चे क्या कैसे सीखते हैं, इन सब चीज़ों को हमें ध्यान रखना होता है। इसके बाद आ जाता है how and why children fail to achieve success in school performance, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा टॉपिक आता है वो आता है कि बच्चे कैसे और क्यों फेल हो जाते हैं सक्सेस को अचीव करने में स्कूल परफॉर्मेंस की। क्योंकि आपने देखा होगा हर बच्चा क्लास में टॉप नहीं करता, कुछ बच्चे टॉप करते हैं, कुछ बच्चे एवरेज रहते हैं और कुछ बच्चे फेल भी होते हैं। तो वो क्यों फेल होते हैं, उसके पीछे क्या कारण है, वो सारे कारण भी हमें यहाँ पर पढ़ने होते हैं। क्या टीचर ने उनको सही से पढ़ाया नहीं या वो खुद ध्यान नहीं दे रहे हैं उस पर, क्या समस्याएँ हैं, उन सारी चीज़ों को भी हमें यहाँ पर पढ़ना होता है। इसके बाद आ जाता है basic process of teaching, basic process of teaching and learning, ठीक है। बेसिक प्रोसेस क्या है टीचिंग और लर्निंग का, वो हमें यहाँ पर समझना है। इसके बाद चिल्ड्रंस स्ट्रेटजीज ऑफ लर्निंग, ठीक है, हमें बच्चों के लिए क्या स्ट्रेटजीज बनानी चाहिए जिससे वो आसानी से लर्न कर सकें। Learning as a social activity, learning एक सोशल एक्टिविटी है, ठीक है, तो ये किस तरीके से कराई जानी चाहिए हमें उस पर भी फोकस करना होता है।
ठीक है, इसके बाद आ जाता है सोशल कंटेक्स्ट ऑफ लर्निंग। ठीक है, लर्निंग का जो भी आप चीज़ें सिखा रहे हैं उसका सोशल कंटेक्स्ट क्या है, ठीक है, यानी कि वो समाज में किस जगह बच्चों के काम आएगा ये भी आपको पता होना चाहिए। यानी कि लर्निंग आप जो भी कराएँ वो किसी न किसी रूप में बच्चे के काम आनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद अगला पॉइंट आता है child as a problem solver. बच्चा जो होता है वो क्या करता है, एक प्रॉब्लम सॉल्वर होता है। ठीक है, किस तरीके से वो प्रॉब्लम सॉल्वर होता है हमें ये चीज़ें देखनी होती हैं। एंड अ साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर, बच्चा एक साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर भी है। ठीक है, यानी कि बच्चा एक साइंटिस्ट है, कैसे वो साइंटिस्ट है ये भी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर पढ़नी होती हैं। इसके बाद आ जाता है alternative conceptions of learning in children, और क्या तरीके हैं जिनसे बच्चे सीखते हैं, हमें वो चीज़ें भी यहाँ पर पढ़नी होती हैं। ठीक है, understanding children's error as significant step in learning process. ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ निकल कर आती है कि जो बच्चे गलती करते हैं, ठीक है, कोई भी लर्निंग प्रोसेस होगा अगर बच्चा उसमें गलती कर रहा है इसका मतलब वो सीख रहा है। गलती करने का ये बिल्कुल मतलब नहीं होता है कि वो सीखना नहीं चाहता है, गलती करने का मतलब ये होता है कि बच्चा सीख रहा है, वो कोशिश कर रहा है, कोई कोशिश करेगा तो गिरेगा भी उठेगा भी। ठीक है, तो एरर का यह बिल्कुल मतलब नहीं है कि वो सीखना नहीं चाहता, एरर का मतलब ये है कि वो सीखने की कोशिश कर रहा है और गलतियाँ होना लर्निंग प्रोसेस में बहुत ज़रूरी है। अगर कोई गलती नहीं कर रहा है तो या तो वो भगवान है और या फिर वो खुद को इस प्रोसेस से जोड़ ही नहीं रहा है। अगला टॉपिक आ जाता है कॉग्निशन एंड इमोशन। कॉग्निशन क्या होता है, यानी संज्ञान क्या होता है, और इमोशंस भावनाएँ क्या होती हैं। ठीक है, संज्ञान क्या होता है, भावनाएँ क्या होती हैं, वो भी हमें यहीं पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है मोटिवेशन। मोटिवेशन क्या होता है, लर्निंग क्या होती है, तो वो चीज़ें हम यहाँ पढ़ते हैं। मोटिवेशन है क्या, ठीक है, और लर्निंग क्या है, ठीक है, तो इनको भी पढ़ते हैं और मोटिवेशन और लर्निंग का क्या संबंध है, इन चीज़ों को भी समझने का हम प्रयास करते हैं। ठीक है, इसके बाद आ जाता है फैक्टर कंट्रीब्यूटिंग टू लर्निंग। ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो लर्निंग को प्रभावित करते हैं, ठीक है, या लर्निंग को बढ़ावा देते हैं। ठीक है, ऐसे पर्सनल फैक्टर्स कौन-कौन से हैं और ऐसे एनवायरमेंटल फैक्टर कौन-कौन से हैं जो हमारी लर्निंग में कंट्रीब्यूट करते हैं। ठीक है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर पढ़नी है। तो ये था हमारा सीडीपी का सिलेबस। सीडीपी का सिलेबस हमें देखने में बड़ा ज़रूर लगता है, लेकिन सबसे इजी पोर्शन यही होता है और इसमें 100% मार्क्स गेन किए जा सकते हैं। एक बार समझ लेंगे तो ये आपको काम आती है सीटेट पेपर वन में, सीटेट पेपर टू में, यूपी टेट या किसी भी स्टेट टेट के एग्जाम में ये काम आसानी से आ जाती है। अगला जो सेक्शन है वो है हमारा लैंग्वेज का। तो लैंग्वेज में दो पार्ट आते हैं, पार्ट ए आता है जिसमें लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन आता है और पार्ट बी आता है जिसमें पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट आती है। इसमें दो पैसेज आते हैं। पहला जो पैसेज होता है वो प्रोज या ड्रामा से रिलेटेड होता है और जो दूसरा पैसेज होता है वो पोएम से रिलेटेड होता है। ठीक है, तो दो पैसेज हो जाते हैं। ठीक है, दोनों से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, इसको कैसे सॉल्व करना है मैं भी आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, अगला जो पोर्शन आता है वो आता है पेडागॉजी का। पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट, किस तरीके से लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ है उसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना होता है। तो पहला जो इसमें टॉपिक है वो है हमारा लर्निंग एंड एक्विजिशन। ठीक है, लर्निंग का मतलब क्या होता है? किसी भी भाषा को सीखना, और एक्विजिशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ को एक्वायर कर लेना। तो दोनों में डिफरेंस होता है। जो हमारी मदर टंग होती है हम उसे एक्वायर कर लेते हैं, क्योंकि हम उसको सीखते नहीं हैं, हम उसको अपने वातावरण से ही अपने अंदर ग्रहण कर लेते हैं, तो इसको हम कहते हैं एक्विजिशन। और लर्निंग क्या होती है? जिसमें हम एफर्ट्स लगाते हैं किसी चीज़ को सीखने के लिए, जब हम एफर्ट्स लगाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? लर्निंग कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हमें यहाँ पर पढ़नी है। अगला आ जाता है principle of language teaching. Principles क्या हैं लैंग्वेज को टीच करने के, वो हमें यहाँ पर पढ़ने हैं, क्योंकि हर सब्जेक्ट को पढ़ाने का तरीका अलग होता है। ठीक है, जब हर सब्जेक्ट को पढ़ाने का तरीका अलग है तो लैंग्वेज को पढ़ाने का तरीका भी अलग होगा, तो उसी को हमें यहाँ पर समझना होता है। अगला आ जाता है role of listening and speaking. ठीक है, सुनने का और बोलने का क्या रोल है। ठीक है, अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आप अच्छा बोल सकते हैं। ठीक है, आपने सुना होगा to be a good speaker you have to be a good listener. ठीक है, यानी कि अच्छा वक्ता होने के लिए आपको अच्छा श्रोता होना भी ज़रूरी है। ठीक है, तो लिसनिंग और स्पीकिंग का क्या रोल है उसे भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके साथ साथ फंक्शंस ऑफ लैंग्वेज क्या क्या होते हैं, लैंग्वेज किस तरीके के फंक्शंस को प्ले करती है हमें वो देखना है। How children use it as a tool, और बच्चे भाषा को औजार के रूप में कैसे इस्तेमाल करते हैं हमें वो भी यहाँ पर पढ़ना है। अगला आ जाता है a critical perspective on the role of grammar. Role of grammar क्या है in learning a language for communicating ideas. ठीक है, किसी भी भाषा को सीखने में ग्रामर का क्या रोल है, ताकि किस लिए, क्योंकि हम भाषा को क्यों सीख रहे हैं, भाषा को हम सीख रहे हैं अपने आइडियाज़ को कम्युनिकेट करने के लिए वर्बली और रिटन फॉर्म में, और ऐसे में जो ग्रामर है उसका क्या रोल है वो भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। Challenges of teaching language in a diverse classroom. एक डाइवर्स क्लासरूम में, ऐसी क्लासरूम जिसमें अलग-अलग रिलीजन के, अलग-अलग लैंग्वेज बोलने वाले बच्चे और अलग-अलग जाति के बच्चे आते हैं, उस क्लास में लैंग्वेज को पढ़ाने के क्या चैलेंजेस हैं हमें वो समझने हैं यहाँ पर। इसके अलावा लैंग्वेज डिफ़िकल्टीज़ क्या होती हैं, लैंग्वेज को बोलने में एरर्स क्या होती हैं, डिसऑर्डर क्या होते हैं, लैंग्वेज को लेके डिसऑर्डर्स भी होते हैं, उन्हें भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाती हैं लैंग्वेज स्किल्स। लैंग्वेज स्किल्स कौन सी होती हैं, जिसे हम एल एस आर डब्ल्यू के नाम से जानते हैं, जिसे हम कहते हैं listening, speaking, reading and writing. ये हमारी क्या होती हैं, ये हमारी लैंग्वेज स्किल्स होती हैं। सबसे पहले हम किसी लैंग्वेज को सुनते हैं, फिर हम उस लैंग्वेज को बोलते हैं, फिर हम उस लैंग्वेज को क्या करते हैं, रीड करते हैं, और लास्ट में हम उस लैंग्वेज को लिखना शुरू करते हैं। ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, लैंग्वेज स्किल्स। तो लैंग्वेज स्किल्स को भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है इवैल्यूएटिंग लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन। ठीक है, लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन को किस तरीके से इवैल्यूएट करना है, लैंग्वेज में प्रोफिशिएंसी किस तरीके से हासिल करनी है, वो भी हम यहाँ पर पढ़ते हैं। एल एस आर डब्ल्यू जिसे हम स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग, ये क्या होता है हमें इसके बारे में भी यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है teaching learning material. Teaching learning material क्या होता है, जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं टी एल एम्स।
ठीक है, टीएलएम क्या होता है? जब हम टीचिंग के दौरान जाते हैं पढ़ाने बच्चों को स्कूल में, आपने बीएड या बीटीसी जो भी किया हुआ है, उसके बाद आप जब टीचिंग करने जाते हैं तो इस टीएलएम के साथ जाते हैं। वही चीज़ें हमें यहाँ पर पढ़नी है। टीचिंग लर्निंग मटेरियल के तौर पर हम क्या-क्या यूज़ करते हैं। सबसे पहले इसमें टेक्स्ट बुक आती है, मल्टीमीडिया मटेरियल्स आते हैं, जिसमें मल्टीमीडिया की अगर बात करें तो रेडियो आ जाता है, टेलीविज़न आ जाता है, कंप्यूटर आ जाता है। ये सारी चीज़ें अब किसमें आने लगी हैं, मल्टीमीडिया में आती हैं। ठीक है, इसके बाद आता है मल्टीलिंगुअल रिसोर्सेज ऑफ क्लासरूम। ठीक है, क्लास में जो सारी चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं वो इसके अंतर्गत आ जाती हैं, तो वो सारी चीज़ें भी हमें यहाँ पर पढ़नी होती हैं। और लास्ट में आ जाता है रेमेडियल टीचिंग, तो रेमेडियल टीचिंग को भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं हम लैंग्वेज टू में। लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू की अगर बात करें तो लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू का जो सिलेबस है वो बिल्कुल सेम है, बस फ़र्क इतना आ जाता है कि जो लैंग्वेज आपने लैंग्वेज वन में ली हुई है और जो लैंग्वेज आपने लैंग्वेज टू में ली है दोनों अलग-अलग हो जाती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपने लैंग्वेज वन के रूप में हिंदी ली हुई है और लैंग्वेज टू के रूप में इंग्लिश ली हुई है, ठीक है, तो हिंदी के लिए आपको लैंग्वेज वन के हिसाब से पढ़ना है और इंग्लिश के लिए आपको लैंग्वेज टू के हिसाब से पढ़ना है। ठीक है, अब यहाँ पर हमें क्या करना है, जब हम हिंदी को पढ़ाते हैं तो उसको पढ़ाने के तरीके अलग होते हैं, लेकिन जब हम इंग्लिश को पढ़ाते हैं तो इंग्लिश को पढ़ाने के तरीके अलग होते हैं। ठीक है, तो हमें इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। लैंग्वेज वन में जो भी आप लैंग्वेज लेंगे वो लैंग्वेज वन में पढ़ेंगे और जो भी आप लैंग्वेज टू लेंगे वो आप किसमें पढ़ेंगे, लैंग्वेज टू में पढ़ेंगे, और दोनों का सिलेबस बिल्कुल सेम है। ठीक है, उसमें भी लैंग्वेज वन में भी सेक्शन ए में पैराग्राफ था, यहाँ पर भी एक पैराग्राफ है। ठीक है, एक पैराग्राफ किसका है, प्रोज का, और एक पैराग्राफ किसका है, पोएम का, तो ये दोनों आएंगे। इसके अलावा पेडागोजी में सेम वही सारे टॉपिक्स हैं जो आपने लैंग्वेज वन में पढ़े थे। ठीक है, लैंग्वेज वन में लर्निंग एंड एक्विजिशन था, यहाँ पर भी है। Principles of language and teaching है, वो यहाँ पर भी है। रोल ऑफ लिसनिंग स्पीकिंग वो यहाँ पर भी है। इसके अलावा a critical perspective on the role of grammar in learning, ये भी यहाँ पर है। ठीक है, तो लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू का सिलेबस तो सेम है, लेकिन दोनों लैंग्वेज अलग-अलग हैं। लैंग्वेज वन में अगर आप हिंदी लेते हैं तो लैंग्वेज टू में आप हिंदी नहीं ले सकते, कोई अन्य लैंग्वेज लेनी होगी। तो लैंग्वेज का सिलेबस बिल्कुल सेम होता है। ठीक है, आप देख सकते हैं दोनों जगह सेम चीज़ें जो लैंग्वेज वन में लिखी हुई थी वही सेम चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे। अगला सेक्शन आ जाता है हमारा मैथमेटिक्स का। मैथमेटिक्स में भी दो पोर्शन होते हैं, पहला कंटेंट का पोर्शन होता है और दूसरा पेडागोजी का पोर्शन होता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कंटेंट के पोर्शन में हमसे क्या-क्या पूछा जाता है। तो कंटेंट के पोर्शन में हमसे पूछी जाती है geometry, shape and spatial understanding, solids जो हमारे आसपास पाए जाते हैं, नंबर्स क्या होते हैं उनके बारे में हम देखना है, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन क्या होता है उसके बारे में देखना है, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन क्या होता है उसके बारे में हमें देखना है, मेजरमेंट ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर बच्चा छोटा भी है तो भी उसको मेज़रमेंट की यूनिट्स के बारे में पता होना चाहिए। जैसे अगर वो कोई चीज़ लेने जा रहा है, जैसे दूध अगर उसे लेना है तो दूध को वो लीटर में लाएगा, किलो में लाएगा, किस चीज़ में लाएगा, अगर ये उसको पता होगा तो वो आसानी से चीज़ों को कर सकता है। इसलिए मेज़रमेंट भी इसका पार्ट हो जाता है। इसके बाद आ जाता है वेट, उसके बाद आता है time, volume, data handling. Data handling में डेटा को हैंडल करना सिखाया जाता है कि कोई भी डेटा है तो इस डेटे का यूज़ किस तरीके से किया जाएगा वो आ जाता है। और इसी में आप पढ़ते हैं तीन चीज़ें जिसे हम कहते हैं मीन, मीडियन और मोड। तो इसमें डेटा हैंडलिंग में आप क्या-क्या पढ़ते हैं, मीन, मीडियन, मोड पढ़ते हैं, रेंज पढ़ते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर डेटा हैंडलिंग में पढ़ते हैं। इसके बाद आपके पास आ जाते हैं पैटर्न। पैटर्न के बारे में आप यहाँ पर पढ़ते हैं। और उसके बाद आ जाती है मनी। मनी का भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है क्योंकि बच्चा छोटा हो या बड़ा हो, पैसे के लिए हर कोई रो रहा है, ठीक है, तो पैसे के बारे में हम बचपन से ही पढ़ना शुरू कर देते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पर आ जाता है और अब यहाँ पर आ जाता है पेडागॉजिकल इश्यूज़। तो मैथमेटिक्स में कौन-कौन से पेडागॉजिकल इश्यूज़ हैं हम उनको भी यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आ जाता है नेचर ऑफ मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स का नेचर कैसा है, लॉजिकल थिंकिंग कैसे की जाती है मैथ्स में, understanding children's thinking and reasoning pattern. बच्चे के जो बच्चे की थिंकिंग है उसको समझना कि बच्चा किस तरीके से चीज़ों को सोचता है, ठीक है, साथ ही साथ वह किस तरीके के पैटर्न को फॉलो करता है किसी, किसी चीज़ में रीजनिंग लगाने में, ठीक है। जैसे अगर आपने बच्चे को कोई चीज़ दिखाई तो बच्चा किस तरीके से उस चीज़ के बारे में सोच रहा है, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए, और किस पैटर्न को वो फॉलो कर रहा है उस चीज़ के लिए सोचने में, उसे भी हमें यहाँ पर समझना होता है। इसके अलावा strategies of making meaning and learning, ठीक है, आपको उसके लिए स्ट्रेटजीज बनानी होती हैं कि किस तरीके से वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को सीख सके, ठीक है। इसके बाद आ जाता है place of mathematics in curriculum, ठीक है, हमारे मैथमेटिक्स, हमारे करिकुलम में मैथमेटिक्स का क्या स्थान है वो भी हमें पता होना चाहिए। और ये सारी चीज़ें हम कहाँ पर पढ़ते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं पेडागॉजिकल इश्यूज़ में जो कि मैथ्स से रिलेटेड होते हैं। इसके बाद आता है लैंग्वेज ऑफ मैथ्स, मैथ्स की भाषा क्या है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है कम्युनिटी मैथमेटिक्स, कम्युनिटी मैथमेटिक्स क्या होती है उसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है। अगला आ जाता है हमारा evaluation, evaluation through formal and informal methods, ठीक है। तो हम किसी भी व्यक्ति को, किसी भी बच्चे को कैसे इवैल्यूएट कर सकते हैं, दो तरीके होते हैं इसके लिए हमारे पास। तो पहला तरीका है हमारा फॉर्मल तरीका और दूसरा है इनफॉर्मल तरीका। फॉर्मल तरीका वो होता है जिसमें हम क्या करते हैं, पहले से ही सारी चीज़ें डिसाइड कर देते हैं कि किस तरीके से हमें सारी चीज़ों को इवैल्यूएट करना है। और इनफॉर्मल तरीका वो होता है जिसमें हम कोई भी चीज़ डिसाइड नहीं करते हैं और रैंडमली किसी चीज़ को करने लगते हैं, तो वो होता है हमारा इवैल्यूएशन का इनफॉर्मल तरीका। इसके बाद आ जाता है प्रॉब्लम ऑफ टीचिंग मैथ्स, इसमें मैथ्स भी लिखा होगा।
ठीक है, problem of teaching maths, maths को पढ़ाने की क्या समस्याएँ हैं, ठीक है, मैथ्स को पढ़ाने में क्या-क्या समस्याएँ हैं वो भी हमें यहाँ पर पढ़नी होती है। इसके बाद आ जाता है error analysis and related aspects of learning and teaching, ठीक है, एरर एनालिसिस, क्या गलतियाँ कर रहे हैं बच्चे उसे भी हमें समझना है। रिलेटेड एस्पेक्ट ऑफ लर्निंग, ठीक है, जो गलतियाँ कर रहे हैं उससे बच्चे क्या सीख रहे हैं, ठीक है, और हमें उसमें किस तरीके का बदलाव करना चाहिए, वो सारी चीज़ें भी हम यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद आ जाती है डायग्नोस्टिक एंड रेमेडियल टीचिंग, ठीक है, डायग्नोस्टिक टीचिंग और रेमेडियल टीचिंग भी दोनों यहीं पर आ जाती हैं। डायग्नोस्टिक का मतलब क्या होता है कि कोई भी समस्या बच्चे को है तो उस समस्या का पता लगाना क्या कहलाता है, डायग्नोस्टिक टीचिंग कहलाता है। रेमेडियल टीचिंग का मतलब होता है वो जो समस्या है बच्चे को उसका उपचार देना ही क्या कहलाता है, रेमेडियल टीचिंग कहलाता है। इसी को हम उपचारात्मक या निदानात्मक शिक्षण भी कहते हैं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला पोर्शन आ जाता है हमारा ईवीएस का। ईवीएस भी हमारा दो पोर्शंस में बटा हुआ है, एक कंटेंट का पोर्शन है और दूसरा हमारा पेडागॉजी का पोर्शन है। कंटेंट के पोर्शन की अगर बात करें तो इसका जो पहला पॉइंट है वो है हमारा फैमिली एंड फ्रेंड्स। फैमिली और फ्रेंड्स के बारे में हमें पढ़ना है। इसके अंदर भी चार पॉइंट हैं जिसमें आ जाता है relationship, work and play, animal and plants के बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है। ये जो छः यूनिट्स दी गई हैं, one two three four five six, इनके बारे में हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है क्योंकि ये बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें किसमें, किसके बारे में पढ़ना है, सबसे पहले हमें पढ़ना है फैमिली के बारे में। फैमिली और फ्रेंड्स क्या होते हैं, किस तरीके से होते हैं, वो सब पढ़ना है। रिलेशनशिप्स क्या होती हैं, वर्क एंड प्ले होता है, क्या होता है ये, एनिमल्स कौन-कौन से पाए जाते हैं आसपास हमारे, प्लांट कौन-कौन से पाए जाते हैं, उन प्लांट से क्या-क्या यूज़ होता है, ठीक है, प्लांट के क्या यूज़ हैं, किसी एनिमल के क्या यूज़ हैं, वो भी हमें यहाँ पर समझने हैं। इसके बाद आ जाता है सेकंड पॉइंट में फूड, जो भी हम फूड खाते हैं, क्योंकि हमारे भारत में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग चीज़ें फेमस हैं। अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में कुछ और फेमस है, अगर हम बंगाल की बात करें तो बंगाल में कुछ और फेमस है, अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में कुछ और फेमस है। तो फूड में बहुत वैरायटी है, तो उसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके अलावा शेल्टर हमें यहाँ पर पढ़ना है। शेल्टर क्या होता है, जो निवास होता है, हर व्यक्ति का निवास स्थान अलग-अलग होता है, ठीक है। अगर कोई मरुस्थलीय इलाके में रह रहा है तो वो अलग तरीके के घर में रहेगा, अगर कोई मैदानी इलाके में रह रहा है तो वो अलग तरीके के घर में रहेगा, अगर कोई पहाड़ी इलाके में रह रहा है तो वो अलग तरीके के घर में रहेगा। तो वो सारी चीज़ें भी, क्योंकि हमारा देश विविधताओं का देश है, तो हमारे यहाँ हर चीज़ जो है कई तरीके की है, ठीक है, चाहे वो भोजन हो, चाहे वो कल्चर हो, हर चीज़ बहुत तरीके की है और इसीलिए हमें हर चीज़ को अलग-अलग पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो शेल्टर के बारे में हम यहाँ पर पढ़ते हैं। इसके बाद आ जाता है वाटर।
वाटर भी हमारे लिए बहुत एसेंशियल होता है, ठीक है। एसेंशियल चीज़ों में से एक है वाटर, इसलिए हमें इसे भी यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है ट्रैवल्स, ठीक है। ट्रैवल्स का मतलब है एक जगह से दूसरी जगह की यात्रा, ठीक है, तो उसे भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। और things we make and do, जो चीज़ें हम बनाते हैं और करते हैं वो भी हमें यहाँ पर पढ़नी है। इसके बाद आ जाता है ईवीएस का पेडागॉजी वाला पोर्शन। इसमें हम क्या देखते हैं, कॉन्सेप्ट और स्कोप किसके, ईवीएस के, वो हम यहाँ पर पढ़ते हैं। Significance of EVS, integrated EVS, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है ईवीएस का और इंटीग्रेटेड ईवीएस क्या है उसके बारे में भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद एनवायरमेंटल स्टडीज़ क्या होती है और एनवायरमेंटल एजुकेशन, इसके बारे में भी हमें यहाँ पर पढ़ना होता है, ठीक है। ये सभी हमें ईवीएस के पेडागॉजी के सेक्शन में पढ़ना है और इनसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। लर्निंग प्रिंसिपल्स की अगर बात करें तो लर्निंग प्रिंसिपल्स क्या क्या होते हैं वो हमें यहाँ पर पढ़ने हैं। Scope and relation to science and social science, ठीक है। स्कोप और रिलेशन क्या है साइंस और सोशल साइंस का, साइंस और सोशल साइंस का स्कोप क्या है वो भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसके बाद आ जाती हैं अप्रोचेज ऑफ प्रेजेंटिंग कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। इसके बाद क्या आ जाता है अप्रोचेज ऑफ प्रेजेंटिंग कॉन्सेप्ट्स, किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करने के क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, क्या अप्रोचेज हैं, वो भी हमें यहाँ पर पढ़नी है। एक्टिविटीज़ क्या होती हैं उसके बारे में हमें पढ़ना है। एक्सपेरिमेंटेशन क्या होता है, प्रैक्टिकल वर्क क्या होते हैं वो हमें यहाँ पढ़ना है। डिस्कशन मेथड क्या होता है वो पढ़ना है। CCE continuous and comprehensive evaluation क्या होता है वो हमें यहाँ पर पढ़ना है। टीचिंग मटेरियल एड्स क्या होती हैं यानी कि T L M, T L M क्या क्या होता है वो भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। और ईवीएस को पढ़ाते समय कौन-कौन सी समस्याओं को हमें फेस करना पड़ता है वो भी हमें यहाँ पर पढ़ना है। तो ये हो गया हमारा पूरा सिलेबस कंप्लीट। इस तरीके से ये सारी चीज़ें हमको पढ़नी है। और एक चीज़ जो मैं बताना भूल गया मैं वो फिर से बता देता हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें तो सीडीपी की, तो सीडीपी में कितने पोर्शंस हैं, तीन पोर्शंस हैं, ठीक है। और इन तीन पोर्शन से क्वेश्चंस आते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें लैंग्वेज वन की और लैंग्वेज टू की, तो दोनों में कितने सेक्शंस हैं, दो सेक्शन हैं, एक सेक्शन इधर है एक सेक्शन इधर है। तो पहला सेक्शन जो है वो कॉम्प्रीहेंशन का है, तो कॉम्प्रीहेंशन पंद्रह नंबर का आता है। और जो दूसरा सेक्शन पेडागॉजी का है उससे कितने क्वेश्चंस आते हैं, उससे भी पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो पंद्रह नंबर का इधर से हो जाता है और पंद्रह नंबर का इधर से हो जाता है। इस तरीके से लैंग्वेज में टोटल कितने नंबर हो जाते हैं, तीस नंबर के क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। इसके बाद अगर मैथ की बात करें तो मैथ्स में भी दो पोर्शन थे, पहला पोर्शन और दूसरा पोर्शन, ठीक है। तो पहले पोर्शन से भी हमें कितने क्वेश्चंस मिलते हैं, पंद्रह, यानी कि कंटेंट से हमारे पंद्रह क्वेश्चन आते हैं और पंद्रह क्वेश्चंस हमारे आते हैं किससे, पेडागॉजी से, ठीक है। हर बार ये रेशियो फॉलो नहीं होता है, ये मैं ध्यान से बता दूँ। ख़ास तौर पर 2021 के जो एग्ज़ाम हुए सीटेट वाले, उसमें ये पैटर्न को बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया गया। कभी कोई चीज़ ज़्यादा दे दी गई, कभी कोई चीज़ ज़्यादा दे दी गई। इसलिए आपको ये एक बैलेंस बना करके चलना है कि आपको सिलेबस कंप्लीट करना है, ठीक है। कितने मार्क्स का आता है ये बोर्ड पर छोड़ दीजिए, लेकिन एक जो माना जाता है वो ये है कि पंद्रह पंद्रह के हिसाब से ये लोग देंगे, ठीक है। और यही सेम चीज़ फॉलो होती है ईवीएस में। ईवीएस में भी दो सेक्शन होते हैं। पहला सेक्शन जो होता है वो हमारा कंटेंट का होता है और जो दूसरा सेक्शन होता है वो हमारा किसका होता है, पेडागॉजी का। इसमें भी कितने क्वेश्चन आते हैं, पंद्रह क्वेश्चन आते हैं पंद्रह मार्क्स के, और इसमें भी पंद्रह क्वेश्चन आते हैं पंद्रह मार्क्स के। तो इसे भी हमें यहाँ पर देखना है, ठीक है। बुक्स की अगर बात करें तो सीडीपी में आपके पास अगर बीएड की बुक्स हैं, बीएड के अलावा बीटीसी या डीएलएड की बुक्स हैं, ठीक है, तो डीएलएड की बुक्स हैं तो आप उससे पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको बहुत ही डिटेल से समझना है तो आपके पास एनआईओएस का मटेरियल होना चाहिए और इग्नू का मटेरियल होना चाहिए, ठीक है। तो सीडीपी के लिए आपके पास बहुत सारे सोर्स हैं, बीएड की बुक्स हैं, बीटीसी की बुक्स हैं, या फिर डीएलएड जो भी है आप कर रहे हैं उसकी जो बुक्स हैं उससे आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एनआईओएस का मटेरियल आपके पास हो सकता है, एनआईओएस से आप पढ़ सकते हैं, इग्नू से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। एनआईओएस और इग्नू का मटेरियल ऑनलाइन उपलब्ध है, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। आप चाहें तो उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं इसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं लैंग्वेज वन की। तो लैंग्वेज वन में जो पैसेज आता है उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, तो पैसेज के लिए आप बैक ईयर पेपर के क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं। बैक ईयर के जितने भी पेपर्स हैं, अगर हम बात करें 2021 की, तो 2021 का पेपर कई शिफ्टों में हुआ है, तो बहुत सारे पेपर अवेलेबल हैं, आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और कर भी सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं इसकी आसानी से, ठीक है। और पेडागॉजी के लिए आपके पास बीएड की बुक्स हैं या फिर कोई भी मार्केट से आप रेफरेंस बुक ले सकते हैं पेडागॉजी के लिए, वो आप पढ़ सकते हैं। अगला आ जाती है लैंग्वेज टू। लैंग्वेज टू के पैसेज के लिए आप बैक ईयर पेपर की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। बैक ईयर पेपर आपको कहाँ मिल जाएंगे, तो बैक ईयर पेपर आपको मिलेंगे सीबीएसई की साइट पर। अगर आपको नहीं मिलते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, हम आपको वहाँ पर लिंक प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। इसके बाद पेडागॉजी की अगर बात करें तो इसकी पेडागॉजी के लिए भी आप बुक ले सकते हैं, कोई भी आप रेफरेंस बुक ले लीजिए, उसमें इतनी जनरल चीज़ें दी हुई हैं जिससे आपकी पढ़ाई अच्छे से हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं मैथमेटिक्स की। मैथ्स के कंटेंट की अगर बात करें तो N C E R T books one to eight, five to eight नहीं, वन टू एट आप सारी एक बार देख लीजिए। सारी आप अगर देख लेते हैं तो बहुत सारे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स आपको सेकंड, थर्ड, फोर्थ की किताब में भी मिल जाएंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो आप वो भी वहाँ से पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर वन टू एट आप सॉल्व कर लेते हैं तो सीटेट के लेवल के हिसाब से आपका मोर देन सफिशिएंट हो जाता है, ठीक है। पेडागॉजी के लिए आप क्या करेंगे, पेडागॉजी के लिए बीएड की कोई भी बुक ले सकते हैं, कोई भी रेफरेंस बुक आप मार्केट से परचेज कर लीजिए, उसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इतना टफ नहीं है, बहुत आसान से टॉपिक्स हैं जो आपको आसानी से मिल जाएंगे और आपको आसानी से समझ में भी आ जाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं ईवीएस की। ईवीएस में क्या है, ईवीएस के कंटेंट के लिए आपको एनसीईआरटी बुक पढ़नी है थ्री टू फाइव के लिए, ठीक है। थ्री टू फाइव की जो बुक्स हैं थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ की एनसीईआरटी ईवीएस की बुक ले लेनी है, खरीद लेनी है, पढ़ लेनी है पूरी। अगर आप नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप एनसीईआरटी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, उससे भी आप पढ़ सकते हैं उसको, ठीक है। इसके बाद बात करें पेडागॉजी की, तो पेडागॉजी के लिए फिर से वही बीएड बीएड की बुक्स अगर आपके पास हैं तो आप उससे पढ़ सकते हैं, नहीं तो कोई भी रेफरेंस बुक आप ले सकते हैं मार्केट से और उसमें बहुत आसान लैंग्वेजेस में दिया हुआ है। कोई भी आप बुक लेते हैं, कोई भी रेफरेंस बुक ले लेते हैं, तो अगर आप एक भी सब्जेक्ट की लेते हैं तो उससे आप काफ़ी सारे टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं, ठीक है। और फिर जो चीज़ें बच जाती हैं आप उसको इंटरनेट से भी कवर कर सकते हैं अगर आप बुक नहीं लेना चाहते हैं तो। तो मेरी तरफ से आज इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि आपके मोटिवेशन से ही हमारी वीडियोस आती हैं।